इतने मायूसी के महौल में आपको एक सुख़द खबर देना चाहता हूँ पिछले 24 घंटों में करोना के दिल्ली में 10,000 से कम केस आए हैं पिछले 24 घंटों में लगबग 8,500 केस आए हैं दिल्ली में पिछले कई दिनों से दिल्ली में बहुत ज़्यादा केस आ रहे थे 20 अपरेल को तो 28,000 से भी ज़्यादा केस आए थे आज 8,000 केस आए हैं कई दिनों में पहली बार 10,000 के नीचे केस आए हैं दिल्ली में संक्रमंदर भी काफी कम हो गई है पिछले 24 घंटों में संक्रमंदर केवल 12 प्रतिशत रह गई है संक्रमंदर का मतलब अगर हम 100 लोगों का टेस्ट करते हैं तो उसमें कितने लोगों को करोना मिलता है ज्यादा संक्रमंदर का मतलब होता है कि करोना बहुत जादा फैला हुआ है आज ये संक्रमंदर केवल 12 प्रतिशत आई है, 22 अपरेल को ये 36 प्रतिशत तक पहुँच गई थी दिल्ली में संक्रमंदर, इसका मतलब दिल्ली में अब काफी कम लोग बिमार पड़ रहे हैं, अस्पतालों में भरती लोगों की संख्या भी अब काफी कम हो गई है, पिछले 10 दिनों में दिल्ली के अस्पतालों में करोना के 3000 से ज़्यादा मरीज कम हो गई हैं, या कि 3000 बेड़ खाली हो गई हैं और, अब अस्पतालों में बेड़ मिलने में परिशानी नहीं हो रही है, हाला कि एक बात देखने में आई है, कि ICU के बेड़ अभी भरे हुए हैं इसका मतलब, सीरियस मरीजों की संख्या अभी ज्यादा कम नहीं हुई है, अभी भी दिल्ली के अस्पतालों में ICU बेड़ लगबग सारे भरे हुए हैं, इस दिशा में भी आपकी सरकार काम कर रही हैं, लगबग 1200 नए ICU बेड़ बनके तयार हो गए हैं, और आज या कल में ये चालू होने वाले हैं, इस से अपने दिल्ली वासियों को काफी रहत मिलेगी, दिल्ली में जो केस कम हो रहे हैं, इसमें हर दिल्ली वासी का बहुत ज्यादा सहयोग रहा है, हमने दिल्ली में बहुत कड़ा लॉकडाउन लगाया, लेकिन दिल्ली वासियों ने उसमें प केस कम कैसे कर लिये हैं यह केवल और केवल दिल्लिवासियों के अनुशासित आचरन की वजय से हुआ है लेकिन लडाई अभी जीती नहीं गई है लडाई अभी बाकी है अभी भी साड़े आठ हजार केस आए हैं इनको जीरो तक ले जाना है कोरोना को पूरी तरह खतम करना है और दूसरी बात हम अगर अब धिले पड़ गए तो यह केस फिर बढ़ जाएंगे कोई गारंटी नहीं है कि यह कमी रहेंगे फिर से दिल्ली पे मुसीबत आ सकती है इसलिए किसी भी हालत में धिलाई नहीं करनी कडाई से लॉकडाउन का पालन करना है और करोना से बचने क के जितने भी उपाएं हैं वो सारे लागू रखने हैं दिल्ली सरकार भी अपने इंतिजामों में कोई कमी नी छोड़ रही हम अभी और नए ऑक्सीजन बेड़ बना रहे हैं ऑक्सीजन के कई हजार सेलेंडर खरीद रहे हैं नए ने आईसिव बेड़ बना रहे हैं ताकि भगवान ना करे अगर करोना के केस फिर से बढ़ गए तो हमारी तैयारी में कोई कमी नी होगी पिछले कुछ दिनों में बेहत दुखदाई बहुत दुखदाई दिन बीते पिछले सभी कोशिशों के बावजूद हम अपने कई दिल्ली वासियों को बचा नी पाएं कई प कई बच्चों को जानता हूं जिनके दोनों माता पिता चल बसे अब उनका इस दुनिया में कोई नी है मैंसे सभी बच्चों को कहना चाता हूं कि उनके दुख को मैं समझता हूं पर आप चिंता मत करना बच्चों आप अपने आपको अनाथ मत समझना मैं हूना किसी भी बच्चों की परवरिश का खर्चा सरकार उठाएगी। ऐसे कई बुजूर्गें जिनके जवान बच्चे थे, वो कमाते थे, तब उनका घर चलता था। अब वो कमाने वाले बच्चे नहीं रहे। ऐसे सभी बुजूर्गों को मैं कहना चाहता हूं कि आपके बच्चे चले चाहे। इस बात का मुझे बेहद अफसोस है। लेकिन आप चिंता मत करना है। अभी आपका ये बेटा जिन्दा है। ऐसे सभी परिवार जिन में कमाने वाले व्यक्ति की मौत हो गई, उनकी मदद सरकार करेगी। ऐसे परिवारों की हम आर्थिक मदद तो कर देंगे, पर ऐसे बच्चों को, बुजुर्गों को, इस वक्त प्यार की जरूरत है, हमदर्दी की जरूरत है। मेरी ऐसे परिवारों के सभी परोसियों और उनके रिष्टेदारों से विन्ती है, इनका ख्याल रखना। ऐसे परिवारों पे बहुत बड़ी मुसीबत आई है, इन्हें अपना प्यार और अपनी हमदर्दी देना। दिल्ली के दो करोड लोग हम सब एक परिवार हैं, इस दुख की घड़ी में हमें एक दूसरी की मदद करनी हैं। आज इद का त्योहार है, ऊपर वाले से आपकी सेहत और आपकी खुशियों की प्रार्थना करता हूं। नमस्कार। झाल झोग हम आपकी सेहत और आपकी सिकार झायक्च्णक Presपक सामें। आपकी सब्सक्झस भाले सिक ठोग का युक्त मदद सेहत यूशियों की बास्क्ती सिकाम् की सतर।